Hello guys, welcome back to my channel at the rate doctor study. Guys this is Manjeet and आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे पदार्थ विज्ञान के next topic that is the Satkaryavaad के बारे में। ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इससे पहले जो हमारा कार्य कारण का वीडियो है वो देख लीजिए, जिससे क्या होगा कि आपको सत्कार्यवाद और अच्छे से समझेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सत्कार्यवाद में हम देखते हैं कि जो सत्कार्यवाद का सिद्धांत है Sāṃkhya दर्शन में, Sāṃkhya दर्शन में क्या होता है, सत्कार्यवाद का वर्णन हमें देखने को मिलता है। बेसिकली इसकी बात करेंगे कि सत्कार्यवाद में क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं। तो जिस प्रकार हम लोग ने Karya Karan Siddhant में क्या देखा था कि कारण से क्या होता है, कार्य की उत्पत्ति होती है। यहाँ पे सत्कार्यवाद में क्या बोला गया है कि कारण से कार्य की उत्पत्ति तो हो रही है, लेकिन ये क्या मानते हैं कि जो कार्य है वो एक नवीन रचना नहीं है, बल्कि कार्य की सिर्फ क्या होती है, अभिव्यक्ति मात्र होती है। देखते हैं इनके बारे में क्या बोला कि सत्कार्यवाद के मुख्य बिंदु में सत्कार्यवाद के अनुसार कार्य के कारण से उत्पन्न होने से पूर्व कार्य का अस्तित्व कारण में रहता है। मतलब कि कारण से कार्य की अभिव्यक्ति हुई, लेकिन यहाँ पे बोल रहे हैं कि कार्य जो हुआ है वो एकदम नवीन रचना नहीं है, एकदम तुरंत बना हुआ नहीं है। ये क्या था, पहले कारण के अंदर था, मतलब पहले से ही कारण में प्रेजेंट था। अब ये क्या हो गया, कारण से निकला है, जिसके वजह से इसकी अभिव्यक्ति हो रही है, मतलब ये इसका अस्तित्व आ जा रहा है। आगे बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्या बोला है, नया कार्य कोई उत्पन्न नहीं होता, जो कार्य अपने कारण में उपस्थित रहता है साधनों द्वारा उसी की अभिव्यक्ति मात्र होती है। तो वही बोला गया है कि कार्य को क्या बोला गया है कि वो कारण में पहले से था, अब कारण से वो निकल रहा है किसी साधन द्वारा। तो यहाँ पे पहले कारण में था तो वो पता नहीं चल रहा था, लेकिन जैसे ही कारण से साधनों द्वारा क्या हो रहा है, वो बाहर आ रहा है, उसकी अभिव्यक्ति हो रही है, तो फिर क्या हो रहा है, कार्य के बारे में पता चल रहा है। तो इस तरह से ये क्या बोलता है सत्कार्यवाद कि कार्य जो उत्पन्न हो रहा है कारण से, वो कोई नवीन रचना न होते हुए ये क्या था, पहले से ही कारण में क्या था, प्रेजेंट था, एंड यहाँ पे सिर्फ वो क्या हो रहा है, अब उसकी अभिव्यक्ति मात्र हो रही है। सत्कार्यवाद जो है नवीन पदार्थ की उत्पत्ति को नहीं मानता, किंतु वह अभिव्यक्ति मात्र को स्वीकार करता है। उदाहरण जैसे देखते हैं तो क्या बोला गया कि अंधकार में दीपक लगाने से वहां स्थित वस्तुओं की अभिव्यक्ति मात्र होती है, उनकी उत्पत्ति नहीं होती। जैसे किसी कमरे में क्या है, अंधेरा है, अंधेरा होने की वजह से क्या होगा, वहां पे रखी हुई वस्तु भी हमें दिखाई नहीं देगी, लेकिन जैसे हम दीपक जलाएंगे तो वहां पे क्या होगा, जो भी रखी हुई वस्तु है वो हमें क्या होगी, दिखाई देने लगी। मतलब यहाँ पे जो दीपक है वो क्या हो रहा है, साधन बन रहा है किसके, वस्तु के हमें दिखाई देने के लिए। मतलब कि वस्तु पहले से थी, लेकिन ये साधन जैसे ही आया है वो वस्तु हमें क्या हो गई, दिखाई देने लगी। उसी तरह यह बताया है कि जो कार्य है वो पहले से ही कारण में रहता है, लेकिन जैसे ही कोई साधन उसको मिलता है तो वो क्या होता है, हमें दिखाई देने लगता है या फिर उसकी अभिव्यक्ति होती है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सत्कार्यवाद बोलते हैं। साथ ही साथ क्या बोला गया कि सत्कार्यवाद के मत में प्रत्येक पदार्थ अपने अपने कारण में अव्यक्त रूप से उपस्थित रहता है उसी को साधनों के द्वारा क्या किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। मतलब सत्कार्यवाद क्या बोलता है कि जितने भी कार्य की निवृत्ति होती है, जितने भी नए कार्य निर्माण होते हैं, उनकी सिर्फ क्या होती है, अभिव्यक्ति मात्र होती है। ये अपने कारणों में क्या रहते हैं, पहले से ही उपस्थित रहते हैं और जैसे उनको कोई साधन मिलता है तो वो क्या होते हैं, व्यक्त होते हैं। मतलब यहाँ पे नवीन रचना न होते हुए सिर्फ क्या होती है, अव्यक्त से व्यक्त होते हैं साधनों के द्वारा। मतलब पहले वो पता नहीं चल रहे थे, लेकिन जैसे ही वहाँ पे साधन आते हैं, उनको साधन मिलता है तो उनकी क्या होती है, अभिव्यक्ति हो जाती है, वो व्यक्त होते हैं। मतलब कि यहाँ पे नवीन रचना न होते हुए सिर्फ क्या हो रही है, उनकी अभिव्यक्ति मात्र होती है। अब जो सत्कार्यवाद है वो इसके लिए कुछ रीजन भी देता है, जैसे कि ये क्या बोलता है कि जिस वस्तु में जिस कार्य की उपस्थिति नहीं रहती वो उससे कभी व्यक्त ही नहीं हो सकता। ठीक है, ये क्या बोलना चाहता है कि अगर कार्य उत्पन्न हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो कारण में रहना चाहिए, तभी वो कारण से निकलेगा। अगर वो कारण में है ही नहीं तो वो वहां से उत्पन्न कैसे होगा। उदाहरण में बात करते हैं कि क्या बोलता है कि रेत में तेल की उपस्थिति नहीं होती, इसलिए किसी भी साधन द्वारा रेत से तेल नहीं निकाला जा सकता। रेत क्या है, सैंड जो है उसमें क्या है, ऑयल या फिर तेल प्रेजेंट नहीं है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी कंडीशन में सैंड से या फिर रेत से ऑयल नहीं निकाल सकते हैं। उसी प्रकार तिल में तेल की उपस्थिति पूर्व से होती, अतः साधनों के द्वारा उसे तिल से तेल निकाला जा सकता है। ठीक है, तो वो अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए क्या बोलता है कि रेत में तेल नहीं रहता तो उससे तेल नहीं निकल सकता, वैसे तिल में तेल रहता है तो उससे साधनों द्वारा हम क्या करते हैं, तेल निकालते हैं। वही बोल रहा है कि कारण में क्या रहता है, कार्य रहता है, तभी हम साधनों द्वारा उसकी अभिव्यक्ति करते हैं। अगर ये कार्य कारण में पहले से नहीं रहता तो उसकी अभिव्यक्ति भी नहीं हो सकती थी। ठीक है, साथ ही साथ क्या बोला गया है कि वस्तुओं के विनाश में भी उनका अभाव नहीं होता, अवस्था परिवर्तन होता है। अगर कोई वस्तु नष्ट भी हो रही है तो उसका यहाँ पे अभाव नहीं होता, ये सिर्फ क्या बोल रहा है कि उसके अवस्था में परिवर्तन होता है। जैसे कि जो व्यक्त था वो अव्यक्त अवस्था में चला जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, विनाश बोलते हैं। उदाहरण देखते हैं, शीत ऋतु में जो तालाब में जल भरा होता है वही क्या होता है, ग्रीष्म काल में सूखा हो जाता है। यहाँ पे जल का अभाव नहीं होता, परंतु जल वह द्रवावस्था को छोड़ देता है। उदाहरण देते हुए क्या बोलता है कि शीत ऋतु में क्या रहता है, जो जल रहता है वो तालाब में भरा रहता है, लेकिन ग्रीष्म काल में वो सूख जाता है। तो यहाँ पे हम ये नहीं बोल सकते हैं कि यहाँ पे जल का क्या हो गया, अभाव हो गया है। यहाँ पे जल क्या हो गया, उसका अवस्था में परिवर्तन आ गया। उसकी अवस्था में परिवर्तन किस तरह से आया कि वो पहले द्रवावस्था में था, अब वो द्रवावस्था को छोड़ के वाष्पीकरण होने के वजह से गैस फेस में चला गया है। ठीक है, तो इस तरह से क्या बोलना चाहता है कि वस्तु के विनाश के बाद भी उसका अभाव नहीं होता है, सिर्फ उसके अवस्था में क्या होता है, परिवर्तन होता है। इसी बात को हम लोग क्या बोलते हैं, सत्कार्यवाद बोलते हैं।
अब हम बात करते हैं कि जो सत्कार्यवाद है उसके समर्थन में पांच युक्तियां बतलाई गई हैं, ठीक है। सत्कार्यवाद जो है उसको प्रूव करने के लिए पांच डिफरेंट डिफरेंट युक्तियां बताई गई हैं, जिसके बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले क्या बोला गया है, असत अकरणात्, सेकेंड आता है उपादान ग्रहणात्, सर्वसंभवात्, सक्तस्य सत्करणात् एंड द कारण भवात् सत्कार्य। तो ये क्या क्या है, पांच युक्तियां दे गई। कौन कौन सी, असत अकरणात्, उपादान ग्रहणात्, सर्वसंभवात्, सक्तस्य सत्करणात् और कारण भवात्। तो ये पांच युक्तियां बताई गई है जो कि सत्कार्यवाद का समर्थन करती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसके, असत अकरणात् की। असत मतलब क्या होता है कि जो चीज नहीं है, मतलब जिसका अभाव है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, असत बोलते हैं। तो मतलब जिसमें निर्माण करने का समर्थ नहीं है उसे क्या बोलेंगे, असत बोलेंगे। अब असत से सत की उत्पत्ति नहीं होती है, ठीक है। असत अकरणात् का मतलब क्या बोलना चाहता है कि जो खुद प्रेजेंट नहीं है वो दूसरे की भी उत्पत्ति नहीं कर सकता। जैसे उदाहरण में खरगोश, जो खरगोश है उसमें सिंह की उत्पत्ति नहीं हो सकती, खरगोश में सिंह क्या है, असत है, अतः खरगोश में कभी भी सिंह की उत्पत्ति नहीं होती। तो असत अकरणात् में क्या बोला है, जो चीज नहीं हो सकती या फिर असत से कभी भी सत की उत्पत्ति देखी नहीं जा सकती। उदाहरण में बोला है कि खरगोश में कभी भी सिंह नहीं था तो अभी भी सिंह की उत्पत्ति वहां पे नहीं देखी जा सकती। वैसे ही वातज हेतुओं से पित्त व्याधि नहीं हो सकती। अगर वो हेतु वातज हैं तो यहाँ पे वातज हेतु पित्त की व्याधियां करने में अकारण है, मतलब कि वातज हेतु में पित्त क्या है, असत है। पित्त का कोई भी वहां पे क्या है, अभिव्यक्ति वातज हेतु में देखने को नहीं मिल सकती। तो वही बोला है असत अकरणात्, मतलब कि जब वहां पे करण नहीं रहेगा, साधन नहीं रहेगा, तो किसी भी चीज की अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। सेकेंड युक्ति की बात करते हैं, दैट इज द उपादान ग्रहणात्। तो किसी विशिष्ट कार्य को उत्पन्न करने के लिए किसी विशिष्ट करण को ही चुना जाता है। कारण का कार्य से संबंध होना चाहिए। कारण का कार्य से संबंध होने पर ही कारण से कार्य उत्पन्न हो सकता है। जिस वस्तु का निर्माण करना उसी के अनुरूप कारण का चुनाव किया जा सकता है। उपादान ग्रहणात् मतलब कि उपादान मतलब कि समीप लाना, ग्रहण करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि अगर हमें क्या चाहिए, अगर बिल्डिंग बनाना है तो उसके अनुसार ही, उसके अनुरूप ही हमें क्या करना पड़ेगा, कारण का भी चुनाव करना पड़ेगा। बिल्डिंग क्या हो गया, हमारा कार्य हो गया, और वो किन कारणों से बनेगा, ईंट से बनेगा, सीमेंट से बनेगा। तो हम क्या करेंगे, अगर हमें बिल्डिंग चाहिए, हमें कार्य, कार्य चाहिए, तो उसके अनुरूप ही हम क्या करेंगे, कारण का चुनाव करेंगे। तो वही बोला है कि कार्य के अनुसार क्या किया जाता है, कारण का चुनाव किया जाता है। जैसे उदाहरण में वस्त्र निर्माण के लिए धागों का ही ग्रहण किया जाता है, किसी अन्य चीज का नहीं। क्योंकि अगर वस्त्र बना रहे तो वस्त्र किससे बनेगा? ऑफकोर्स धागों से बनेगा। तो अगर हमें वस्त्र बनाना है तो हम क्या करेंगे? धागों का उपयोग करेंगे। उसी प्रकार उरह भाग का शोधन करने के लिए वमन नामक पंचकर्म का ही चुनाव किया जाता है, विरेचन आदि का नहीं। क्योंकि वमन क्या है? ऊर्ध्व भाग के जितने भी विकार है उसके शोधन के लिए क्या करते हैं हम लोग? वमन करते हैं। तो यहाँ पे अगर ऊर्ध्व भाग का कोई भी रुग्ण है या रोगी है, रोग है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे? वमन ही कराएंगे। विरेचन आदि तो किसके लिए किया जाता है? अधोभाग के लिए। तो इसी तरह बताया गया है कि जिस चीज की जरूरत है उसके अनुरूप ही हम क्या करते हैं, चीजों का ग्रहण करते हैं। थर्ड आता है इसमें दैट इज द सर्वसंभव अभावात, मतलब सभी कार्य सभी कारणों से उत्पन्न नहीं होते, एक विशिष्ट कारण से संबंधित कार्य ही उस कारण से उत्पन्न होता है। इसका अर्थ यही है कि जो कार्य है वो सिर्फ अपने कारण से पहले ही विद्यमान रहता है। जैसे उदाहरण में कि वातज हेतु से पित्तज व्याधियां उत्पन्न नहीं हो सकती। सर्वसंभव अभावात मतलब क्या बोल रहा है कि कोई एक चीज ही, हर एक चीज को पॉसिबल नहीं है कि एक चीज से बहुत सारी चीजें क्रिएट की जा सके। जैसे हम लोग सिर्फ पानी से दही नहीं बना सकते। दही अगर हमें जमाना है, जैसे कि यहाँ पे क्या बोला है कि पानी से दही नहीं जमाया जा सकता। अगर हमें दही जमाना है तो उसके लिए हमें दूध ही चाहिए। पानी से हम सिर्फ अपनी प्यास मिटा सकते हैं, पानी का उपयोग हम दही जमाने के लिए नहीं कर सकते। मतलब कि एक कार्य, एक कारण से सिर्फ एक ही कार्य हो सकता है, एक कारण से सिर्फ एक ही कार्य हो सकता है। जैसे वातज हेतु है तो उससे सिर्फ वातज विकार ही हो सकते हैं, वातज व्याधियां ही हो सकती है, उससे पित्तज व्याधियां नहीं हो सकती। इसी तरह बताया गया है कि जो कारण है, एक कारण सिर्फ एक ही कार्य को उत्पन्न कर सकता है, एक कारण में सभी कार्य होना संभव नहीं है। मतलब कहीं ना कहीं इस कारण में पहले से ही वो कार्य प्रेजेंट था, जिसके कारण क्या हो रहा है, उस कारण से उसी कार्य की क्या हो रही है, अभिव्यक्ति मात्र हो रही है, दूसरे कारण की अभिव्यक्ति नहीं हो रही है। थर्ड युक्ति की बात करते हैं तो थर्ड युक्ति बताया गया है शक्तस्य शक्यकरणात्। शक्तस्य शक्यकरणात् का मतलब क्या बोला गया है कि जो कारण जिस कार्य को उत्पन्न करने के लिए सख्त है या समर्थ है वह उसी कार्य को उत्पन्न कर सकता है, अन्य कार्य को नहीं। ठीक है, जैसे कि अगर आम का बीज है तो वो क्या करेगा, सिर्फ आम के वृक्ष लगाएगा, उससे क्या होगा, अगर उसको हम लोग बो रहे हैं तो उससे क्या होगा, सिर्फ आम के ही वृक्ष उगेंगे, उससे तो इमली या फिर केले का वृक्ष ऑफकोर्स नहीं उगेगा। तो वही बोला गया है कि सख्त से शक्य करणात्, मतलब कि जो चीज जो करने में सामर्थ्य रखती है सिर्फ वही कर सकती है। मतलब कि जो कारण है उस कारण में जिस कार्य का सामर्थ्य रहेगा वो क्या करेगा, सिर्फ उसी कार्य को उत्पन्न कर सकता है। उसी तरह बताया गया है कि आम का जो बीज है सिर्फ आम के वृक्ष को ही उत्पन्न करने में समर्थ है, अन्य किसी वृक्ष को नहीं। उसी प्रकार जो त्रिकटु का उष्ण तीक्ष्णादि गुण है वह कम होने पर वह पाचन और दीपन आदि कार्य नहीं कर सकता। जो त्रिकटु है वो कैसी होती है, उष्ण गुण वाली होती है। अब ये उष्ण गुण होने से क्या करती है, दीपन और पाचन करती है। लेकिन अगर उसका उष्ण गुण ही कम हो गया, उसकी जो शक्ति है वही कम हो गई, तो वो अपने कार्य को नहीं कर सकती। तो वही यहाँ पे भी बताया गया कि जो चीज जिस चीज में शक्तिवान है, जिस चीज में सामर्थ्यवान है, सिर्फ उसी कार्य को क्या कर सकती है, वो परफॉर्म कर सकती है, दूसरे चीज को नहीं। नेक्स्ट आता है that is the fifth one युक्ति कि कारण अभावात, मतलब कि कारण और कार्य को एक ही कहा जा सकता है, उनमें केवल अवस्था भिन्नता है। ठीक है, कारण भावात मतलब क्या बोला है, कारण और कार्य को हम लोग क्या बोल सकते हैं, एक ही बोल सकते हैं, उनमें सिर्फ क्या है, अवस्था मात्र की भिन्नता है, मतलब अवस्था बदल जाती है। एक व्यक्त अवस्था है तो दूसरा क्या है, अव्यक्त अवस्था। जो कारण कैसा रहता है वो अव्यक्त अवस्था में रहता है, और जो कार्य रहता है वो कैसे रहता है, व्यक्त अवस्था। मतलब हम लोग कार्य और कारण को एक बोल सकते हैं। जैसे ही कार्य कारण व्यक्त होता है तो वो कार्य बन जाता है, अगर वो अव्यक्त अवस्था में रहता है तो वो कारण कहलाता है। जैसे धागे से वस्त्र, बीज से वृक्ष और हेतुओं से व्याधि। धागा जब तक है तो वहां पे कार्य दैट इज द वस्त्र की अनुपस्थिति है, लेकिन जैसे ही धागे मिल के धागे एक साथ क्या करते हैं, संयोग करते हैं, तो क्या करते हैं, वो वस्त्र की निर्मित करते हैं। मतलब धागा जो था वो कारण था, जैसे उनको साधन मिला, उनका सहयोग हुआ, वैसे ही वस्त्र की निर्मित हो गई। मतलब क्या था यहाँ पे, जो कारण था वो अव्यक्त अवस्था में था, लेकिन जैसे ही वो व्यक्त अवस्था में आया तो वहां पे क्या हो गया, हमें कार्य की उत्पत्ति देखने को मिलती है। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि उपरोक्त आधार पर यह निश्चित कहा जा सकता है कि कार्य जो है उसकी उपस्थिति कारण में पहले से ही होती है। जो भी हम लोग ने देखा, क्या क्या देखा, असत अकारणात् देखा, फिर उसके बाद उपादान ग्रहणात् देखा, सत्य से शक्य करणात् देखा, कारण भावात देखा, तो ये सारे जो भी हम लोग ने युक्तियां देखी, ये क्या बताती हैं कि जो कार्य है कहीं ना कहीं वो पहले से किसमें, कारण में प्रेजेंट थी। अब जो कार्य है वो केवल अव्यक्त रूप में रहता है और निमित्त के सहयोग से कार्य क्या होता है, अव्यक्तावस्था से व्यक्तावस्था को प्राप्त होता है। मतलब कि कारण क्या रहता है, अव्यक्त अवस्था में रहता है, और जैसे उसे निमित्त मतलब कि कोई साधन मिलता है तो वो अपने अव्यक्त अवस्था को छोड़ के व्यक्त अवस्था को प्राप्त करता है और वो हमें क्या होता है, दिखाई कर पड़ता है, और उसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, कार्य नाम देते हैं। बात करते हैं कि सत्कार्यवाद का आयुर्वेद में क्या महत्व है, क्यों हम सत्कार्यवाद को आयुर्वेद में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले क्या बोला है सत्कार्यवाद का आयुर्वेद में महत्व कि जो आयुर्वेद संहिता है उसमें जो रसों की उत्पत्ति है वो महाभूतों से बताई गई। जैसे कि जो मधुर रस है उसको पृथ्वी जल से, अम्ल रस को पृथ्वी अग्नि, लवण रस को जल अग्नि, कटु रस को अग्नि वायु, तिक्त रस को वायु आकाश और कसाय रस को पृथ्वी और वायु महाभूत, इनके संयोग का क्या बोला है, इफेक्ट बोला है, जिससे क्या होता है यहाँ पे रस की उत्पत्ति होती है। तो मतलब कि जो महाभूत है ये क्या है, कारण है, और इनसे क्या है, रस की उत्पत्ति होती है। तो रस क्या है, कार्य है। मतलब कहीं न कहीं इन महाभूत में ये जो रस है वो क्या रहते हैं, विद्यमान रहते हैं, और जब इन रसों महाभूतों का क्या होता है, संयोग होता है, तो ये रस क्या होते हैं, वहां पे व्यक्त होते हैं। साथ ही साथ बोला कि जिन हेतुओं के सेवन से दोष प्रकोप होता है, व्याधि का निर्माण होता है, उन्हीं हेतुओं के विपरीत गुण द्रव्यों से क्या होता है, उस व्याधि की चिकित्सा का नियोजन किया जाता है। यह भी कार्य कारण सिद्धांत को ही स्पष्ट करता है। इसी विषय को त्रिसूत्र आयुर्वेद में स्पष्ट किया गया है कि हेतुओं से लक्षणों की उत्पत्ति और लक्षणों को देखकर औषधि की योजना की जानी चाहिए। ठीक है, मतलब कि आयुर्वेद शास्त्र में जब हम चिकित्सा क्षेत्र में जाते हैं तो जब हम किसी हेतु को देखते हैं तो हेतु के द्वारा किस दोष की प्रकोप हुआ होगा, यह हम किसके द्वारा, कार्य कारण सिद्धांत द्वारा ही ज्ञात करते हैं। अब ये जो कार्य कारण सिद्धांत द्वारा हम लोग क्या कर चुके हैं, दोष प्रकोप का ज्ञान किए, तो उन दोष प्रकोपों द्वारा कौन-कौन से रोग हो सकते हैं उसका ज्ञान करते हैं। इस तरह से क्या होता है, त्रिसूत्र का जो बताया गया है आयुर्वेद में, उसके द्वारा हम हेतु से लक्षण का ज्ञान करते हैं और लक्षण के बाद उस लक्षणों के अनुसार हम क्या करते हैं कि ज्ञान करते हैं कि क्या-क्या हेतु हुए रहेंगे वहाँ पे, और उन हेतुओं की चिकित्सा के लिए उसके विपरीत गुणों के द्रव्यों का हम एज ए औषधि योजना करते हैं। साथ ही साथ बोला गया कि जो विकृत संतान रूपी कार्य है उसकी उत्पत्ति में बीज दुष्टि को कारण माना गया है।
मतलब कि अगर बेबी जो है वो अच्छे से नहीं है, उसमें कोई विकृति है, जो नई संतान है उसमें अगर कोई विकृति है, तो यहाँ से हमें क्या ज्ञात करना चाहिए कि जो स्पर्म एंड ओवा था, दैट इज द जो बीज थे उसमें कहीं ना कहीं कोई दुष्टि थी, उसमें कोई ना कोई डिफॉर्मिटीज थी, जिसके कारण उसका इफेक्ट किस पे देखने को मिला है, newborn babies that is the संतान रूपी कार्य पे देखने को मिला है। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, सत्कार्यवाद का दैट इज द कार्य कारण भाव का हम लोग उपयोग देखने को मिलता है हमें आयुर्वेद शास्त्र में। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, सत्कार्यवाद के बारे में देखते हैं। तो सत्कार्यवाद में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है कि सत्कार्यवाद के प्रणेता कौन थे, जैसे कि Sāṃkhya दर्शन ने सत्कार्यवाद का वर्णन किया है। उसके बाद उसके क्या-क्या मेन पॉइंट्स है, सत्कार्यवाद क्या बताता है और उसको प्रूफ करने के लिए क्या-क्या थ्योरीज दी गई हैं और उसका आयुर्वेद में क्या महत्व है, ये सारी चीज़ें क्या है इंपॉर्टेंट है as a concept view of the Satkaryavaad. तो ये हो गया हमारा सत्कार्यवाद टॉपिक। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, जिससे आपको फर्दर वीडियोस रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम हैंडल्स को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे videos related and notes related updates provide हो जाते हैं।